मैं आज सहजन की सब्ज़ी की recipe लेकर आई हूँ। सरसों वाली सहजन की सब्ज़ी आज बनाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हमें सब्ज़ी को कट कर लेना है। तो सब्ज़ी को कट करने के लिए हमें इस तरह से सब्ज़ी कट करना है जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ। सबसे पहले इस तरह से कट कर लेना है, थोड़ा सा रहने देना है तो उसको इस तरह से साफ़ कर लेना है। इस तरह से सब्ज़ी बहुत अच्छी तरह से साफ़ हो जाएगा। तो इसी तरह से सब्ज़ी को हमें कट कर लेना है। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस तरह से हम सरसों वाली sahjan ki sabji बना रहे हैं। इस तरह से बनाएंगे तो सब्जी बहुत ही टेस्टी लगेगा। sahjan ki sabji काटने में थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि इसका जो ऊपर लेयर है उसे निकालना होता है। तो, तो sahjan ki sabji को काटने में थोड़ा सा समय लगता है। इस तरह से सारे सब्जी को कट कर ले। तो सब्जी को कट कर लिए हैं और दो आलू को छीलकर उसे भी डाल दिए हैं और सब्जी को धो लिए हैं। तो चलिए अब सब्जी बनाते हैं। तो हमें सबसे पहले कढ़ाई गर्म कर लेना है। कढ़ाई गर्म करके इसमें सरसों का तेल डाल देना है। सरसों का तेल को गर्म होने दे। गर्म हो जाने के बाद इसमें थोड़ा सा पंचफोरन डालना है और इसमें थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे। हल्दी डालकर सब्जी को डाल देना है। अब सब्जी को हमें ऐसे ही फ्राई करना है। तो सब्जी को फ्राई करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि sahjan ki sabji को जितना अच्छा से फ्राई करेंगे सब्जी उतना अच्छा बनेगा। तो इसे थोड़ा देर इस तरह से फ्राई कर ले। जब तक सब्जी फ्राई हो रहा है हमें मसाले तैयार कर लेना है। तो दो चम्मच सरसों का दाना और थोड़ा सा लहसुन की कलियाँ, एक प्याज को कट करके इसे भी डाल देंगे। प्याज ज़्यादा बड़ा नहीं चाहिए, छोटा प्याज ही चाहिए। अब इसमें दो मीडियम साइज़ का टमाटर डाल देना है। अगर टमाटर बड़ा हो तो एक ही डालें।
एक चम्मच खड़ा जीरा, थोड़ा सा काली मिर्च, इन सबको पीस लेना है। तो देखिए मसाला पिसा गया है तो इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लें। अब इधर सब्जी को चलाते हुए फ्राई कर लेना है। जब लगे कि सब्जी थोड़ा थोड़ा कलर चेंज होने लगा है तब इसमें मसाला डालना है। तो सब्जी का कलर तो हल्का चेंज हो गया है तो इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाले हैं क्योंकि पहले भी डाल चुके थे। अब हल्दी पाउडर डालकर थोड़ा सा फिर से इसे फ्राई करेंगे। इसमें जो पीस करके मसाला रखे थे उसे डाल देना है और बर्तन को धोकर डाल दिए पानी थोड़ा सा। नमक अपने टेस्ट के अनुसार ही डालें। अब सब्जी को हमें मसालों के साथ फिर से फ्राई करना है। तो सब्जी को चलाते हुए अच्छी तरह से फ्राई कर लें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। अब इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। सब्जी को चलाते रहे जिससे सब्जी जले नहीं, क्योंकि सरसों मसाला है तो सरसों मसाला जल्दी जलने लगता है। सब्जी अब फ्राई हो गया है। देखिए मसाले का कलर चेंज हो गया है तो इसमें हमें पानी डाल देना है। तो पानी इसमें थोड़ा सा ज़्यादा डलाता है क्योंकि सहजन को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा डालें। इसमें थोड़ा सा और पानी डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है इसे। इसे अब ढक देना है और ढक करके धीमी आंच पे पाँच से सात मिनट इसे पकाना है। तो देखिए बीच में चेक किए हैं तभी उबाल नहीं आया है। सब्जी में उबाल आ जाए तो गैस का फ्लेम को थोड़ा धीमा कर दें। देखिए सब्जी बनकर तैयार है।